जहीं दोस्तों स्वागत करते हैं आपका अपने यूटीब चानल टो डवड़ेट में आज की इस बोड़ेट में बात करेंगे एक अनादर जॉड़ेट के बारे में जो की JSC के तरफ से निकाला गया है ठीक है इसके रिकार्डिक हम इस बोड़ेट में होता हैंगी क्या आप पर निकती है तु परती होगी ता परीच्छा 2022 यह की निमिट भरती यहां पर निकाली गई है ठीक है regular vacancy जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं बात कर लेते हैं यह जो आपका यहाँ पर प्रोसेस क्या होगी apply करनी की तो online आपका apply करनी है जो कि इस website के तो यानि के www.jsac.nick.in पर आप यहाँ पर login करके apply करेंगे जो कि यह आपका यहाँ पर दे दिया गया है जो कि राची जो कि रीम से राची अंतरगयत परिचारी का सरेनी एक पत के लिए यह आपका परतियोगिता परिक्षा निकाली गई है भरति के अगर बात करें यहाँ पे तो आपका 100 रुपिस आपका यहाँ पे फी लगने वाला है जो कि जेनरल और OVC कंडिडेट के लिए और यहाँ पे देख सकते हैं ST कंडिडेट के लिए 50 रुपिया लगने वाला है नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि यह जो है आपका आवेदन करेंगे तो टोटल कितने पदे हैं और यहाँ पे कौन-कौन सक कैटेगरी वाइज रखी गई है अनारक्चित के लिए 141 है अनुसोची जन जाती के लिए 188 है अनुसोची जाती के लिए साहितिस है BC1 के लिए 23 है BC2 के लिए 24 है तो टोटल अगर सीट की बात करें तो 350 सीटे यहाँ पे निकाली गई है चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि यह जो है आपका यहाँ पे क्या यहाँ पे आपका educational qualification होनी वाली है देख सकते हैं कि यह सिरेनी 1 के पद के लिए यह आपका निकाला गया है यह आपका यहाँ पे देख सकते हैं कि यह आपका educational qualification है जो कि बीएसी ओनर्स नर्सिंग से अगर किये हो हैं तो यहाँ आप अप्लाई कर पाएंगे देख सकते हैं कि डिप्लोमा इन जेनर्सिंग से अगर किये हो हैं तो यहाँ आप अप्लाई कर पाएंगे अगर डिप्लोमा भी है तो यहाँ आप अप्लाई कर सकते हैं नेक्स्ट बात कर लेता हैं ये आपका यहाँ पर सेक्षनिक जो की नियून नतम यह आपका धिया गया है कि यहाँ पर नियून न्तम सिरेनीBai7 जो की हारतियों से उपरोग्त पद के विरूद्द आवेदन प्राप्त होने की अंतीम तिति अबम उक्त तारीक से यहाँ पर देख सकते हैं पांस से अंतरगर नियुंतम सेक्षिनिक योगिता जो की अनिवार्य सरते धारित किये गया है जिसमें से यह सेक्षिनिक योगिता के निर्धारित के लिए ओनलाइन आविदन देने की अंतिम्तिति को धारा संख्या जो की यहाँ पर खेल कोटा से आपका जो दिया गया है कि खेल कोटा से अगर आप यहां पे अंतरास्ट ओलम्पिक से किये वह हैं तो यहां पर आपका आपको यहां पर छोड़ दी जाएगी और उसके लिए एक स्पेसल यहां पर पद्य निकाली गई है जैसे कि आपको यहां पर बता दें कि यह जो है आपका खेल कूट से आपका सेबन सीटे रखी गई है ठीक है जो कि यहां पर दिया गया है ठीक है उसके अनुसार से यहां पर आप यहां पर परत्योंगिता के तहत अगर आप यहां प तर रिक्षा के लिए विश्व रिकॉर्ड के लिए भी यहां पर वैलेड दिया गया है नेक्स्ट बात करते हैं कि आपका यहां पर एज क्या होगी तो 31 इहां पर देख सकते हैं 31 23 2022 से आपका एज का नियूनतव गण्ना की जाएगी ठीक है जो कि नमी की इत्यश्व की अगर बात करें तो यह 818 साल रखा गिया है जोकी यहां पर दिया गए हैं और अधिक्तम की बात करें तो अना रक्षीद के लिए 35 दिया गया है जुश्चित अत्यंत पिछड़ावर के लिए यह आपका 37 रखा गया है महिला के लिए 38 है अनुसुची जन जाती है अनुसुची जाती के लिए महिला पर उसके लिए 40 रखा गया है ठीक है नेक्स्ट यहाँ पर जाती परवान पत्र के लिए आपका यहाँ कौन सा जाती परवान पत्र आपका वैलेड होगा उसके लिए यहाँ पर दिया गया है जैसे कि 25 2019 में अगर आपका यहाँ पर अनुमंडला अधिकारी से अगर बना हुआ है तो यहाँ आपका वैलेड होगा ठीक है जैसे कि 90 aparece जन जाती के लिए ये आपका परवान पत्र दी गई है ठीक है यापका सारी ditaels यहां पे देदी गई है जैसे कि कियरफुल यहां पे सारी चीजें देख पा рहे हैं जिसे सारी चीज़्ें यहां पे दी गई है यह आपका पर step by step आपको online कैसे करनी है उसकी regarding भी आपका यहां पर दिया गया है आप मेरे डेलिग्राम चैनल को जोइन करने इस पेड़ेप को वहां दे देंगे यहां इसके वेबसाइट के थो यहां पर डाउनलोड कर सकते हैं मैं मनद रातरी तक कि जाएगी नेट्स बात करते हैं इस परिक्षा़सुल्क भुखतान जो यह आपका 4622 मंद रातरी तक कर सकते हैं फोटो और एपको यहां पर देख सकते हैं कि फोटो अर स्यूर्ट आपके अप इन पर ठीब्री जो घुर जो यहां यहीऊ है गया जो कि यहां आपका दिया गया है examination की अगर बात करें तो यहां पर देख बार हैं कि आपका CBT मूट से आपका exam होगा जो कि यहां आपका दिया गया है क्या यहां पर आपका exam से regarding यहां आप सारी syllabus दिये गई है जैसे कि आप यहां देख सकते हैं सारी चीज़े यहां पर mention कर दिया गया है तो I hope सारी चीज़े यहां पर देदी गई है आपको समझ में आ गई होगी जो कि हम आपको समझाए ठीक है किसी परकार के और कोई problem जाओट हो तो आप मज़े comment box में comment कर सकते हैं आज के लिए information इतना ही था दन्यवाद